नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज मीन राशि वालों के लिए जुलाई के महीने में जो ग्रहों की गोचरीय परिस्थिति है उसकी वजह से जुलाई का महीना कैसा रहेगा इस पर वीडियो है। और इस वीडियो में आज एक विशेष बात समझने की है जो हम यहाँ से इस वीडियो को समझेंगे, इसमें समझ में आएगा हमारे को कि मीन राशि वालों के लिए जो दो ग्रह है बहुत प्रबल राजयोग कारक होते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में इनका मिलन है किसी भी रूप में, साथ बैठे हैं, एक दूसरे की राशि में है, एक दूसरे को देख रहे हैं या दोनों ही एक दूसरे के नक्षत्र में है, तो वो प्रबल राजयोग है। फिर देर सवेर जीवन में आपको सफलताएं और जीवन की सभी अभिष्ट इच्छाएं पूर्ण हो जाए, ऐसे ये दो ग्रह आपकी जन्म कुंडली में बताते हैं। तो मीन राशि के जो दो ग्रह हैं ये है मंगल और देवगुरु बृहस्पति। मंगल भाग्य स्थान नवम स्थान के स्वामी है और देवगुरु बृहस्पति आपके दशम स्थान। तो धर्म और कर्माधिपति का जब भी जन्म कुंडली में योग होगा, जब जब मंगल गोचर करते करते देवगुरु बृहस्पति के साथ मिलन करें या आपके जन्म के बृहस्पति के ऊपर से गुजर जाए, वो वर्ष या वो समय आपके जीवन का बहुत उत्तम लाभ प्राप्ति का समय होगा। और यही कुछ परिस्थिति जुलाई के महीने में बनने वाली है। मंगल महाराज 12 जुलाई को वृषभ राशि में देवगुरु बृहस्पति के साथ मिलन करेंगे। तो सबसे पहले तो इसी पे ही वीडियो जो है पूरा यहीं पर ये दो ग्रह ही आपके पूरे महीने का निर्धारण करेंगे। परंतु उसके अलावा एक और बहुत उत्तम परिस्थिति है, वो है शुक्र महाराज का उदय परिस्थिति। शुक्र महाराज 7 जुलाई को उदय हो जाएंगे, कर्क राशि में इनका जो मिलन है बुध के साथ होना है और सूर्य भी 16 जुलाई को वहां पहुंच जाएंगे। तो बुध, शुक्र और सूर्य आपके पंचम त्रिकोण स्थान में, जो हमारी इंटेलिजेंस का होता है, जो हमारी बुद्धि के बारे में, जो हमारी इंक्लिनेशन ऑफ थॉट्स होता है, हमारी सोच किस जगह पर है, वो पंचम भाव बताता है, तो उस स्थान पर है। तो ये तीन ग्रह शुक्र, बुध और सूर्य पंचम भाव में है, बहुत अच्छी परिस्थिति है। और इस महीने ही जो है 19 जुलाई को बुध महाराज सिंह राशि में चले जाएंगे, जो कि आपका छठा स्थान है और उस स्थान का स्वामी पंचम भाव में है। तो यहाँ पर एक तरह से जो परिस्थितियां जो होंगी, आप देखिएगा कि सूर्य चतुर्थ पंचम स्थान में है और बुध जाकर के उनकी राशि में चले गए हैं। उसका भी एक बहुत बड़ा योग समझ के आएगा कि किस प्रकार से विपरीत राजयोग की परिस्थिति बने। परंतु सबसे पहले राजयोग कारक मंगल और गुरु की चर्चा। मंगल और गुरु दोनों ही ग्रह वर्तमान में आपके जो गोचर करेंगे 12 जुलाई को, वो आपके पराक्रम भाव में तीसरे स्थान में। मंगल की जब भी मैं मीन राशि वालों के लिए बात आएगी तो वो भाग्य की बात करेगा, धन की बात करेगा, आपके पुरुषार्थ की बात करेगा, आपके पराक्रम की बात करेगा और आपके द्वारा किए गए प्रत्येक कार्य में किस प्रकार से सिद्धि मिल जाए, किस प्रकार से वो आपके फॉर्च्यून को, भाग्य को बढ़ाए, ये मंगल निर्धारण करेगा और बृहस्पति उसको कर्म क्षेत्र से जोड़ेगा। आपका कार्य क्या है, आप किस जगह पे काम करते हैं, किस जगह से आप फायदा ले पाएं, कौन सा प्रोफेशन करें, कौन सा व्यवसाय करें, ये बृहस्पति वहां बताएगा। तो मंगल और बृहस्पति का मिलन है कि आपके कार्य क्षेत्र से आपका भाग्य चमकेगा, आपका फॉर्च्यून चमकेगा, आपका पैसा वहां है और पैसा प्राप्ति करने का ये बहुत उत्तम समय हो सकता है, क्योंकि बृहस्पति धन के कारक होते हैं। भाग्य स्थान का स्वामी जब धन कारक से मिलता है, कर्म क्षेत्र के स्वामी से मिलता है, तो व्यक्ति जो है वो अपने कार्य में बहुत पैसा कमाता है। अब कार्य में पैसा कमाने की जो कंडीशन बनती है, जो व्यापार करते हैं, वाणिज्य करते हैं, बिजनेस चलाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं, उनके लिए ये वर्ष, ये जो महीना रहने वाला है, जुलाई की जो परिस्थिति है, ये आपको बहुत अच्छे ऑर्डर्स, बहुत अच्छे आपके काम को आगे बढ़ाए, इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। और वहीं जो नौकरी करते हैं, जो जॉब करते हैं, कि सर्विस सेक्टर में जुड़े हैं, उनके लिए भी बहुत उत्तम कंडीशंस यहाँ पर बनेंगी। तो सर्विस क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को यहाँ पर एक ऐसा माहौल नौकरी में मिलने वाला है जो उनके अनुकूल हो, जैसा वो चाहते हैं वैसा उनको काम मिलेगा, जिसमें फिर उनकी प्रमोशन हो जाए, रिस्पॉन्सिबिलिटी उनको इस तरह की मिले जिस प्रकार की वो चाहते हैं। जो षड्यंत्र जॉब में आपके विरुद्ध हो, षड्यंत्र से मेरा मतलब है कोई बैक बाइटिंग है, या अगर आपकी प्रमोशन ड्यू थी आपको प्रमोशन नहीं मिल रही है, आपकी फेवरेबल जगह आपको नहीं मिल रही है, तो ये जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ये सभी चीज़ें आपको दिलाएगा, कर्म क्षेत्र में आगे प्रशस्त करेगा और धन आगमन की पूर्ण रूप से परिस्थिति यहाँ बन रही है। यही वो समय है जो भाग्य का चक्र यहाँ पर घूमेगा। कुछ समय होते हैं, कुछ विशेष परिस्थितियाँ, कुछ विशेष मुहूर्त होते हैं, आ, साल में या महीने में कोई दिन होते हैं जब भाग्य चमकने की परिस्थिति बनती है, तो ये मुहूर्त हो सकता है। मंगल और देवगुरु बृहस्पति का मिलन पराक्रम भाव में है, वहां से मंगल स्वयं अपनी राशि को देख रहे हैं, ये बहुत अच्छी है। भाग्य संबंधी विषयों में उन्नति होती है। उच्च अध्ययन के लिए बाहर जाना चाहते हैं, उच्च अध्ययन करना चाहते हैं, कोई नया इस महीने आप कुछ ना कुछ स्किल सीखेंगे, कोई नई पढ़ाई, कोई नया काम करना, इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके अलावा विदेश जाना है, नौकरी करनी है, वीज़ा नहीं लग रहा है, पासपोर्ट डॉक्यूमेंट की कोई शिकायतें दिक्कतें चल रही मीन राशि वालों को, तो वो सभी के सभी उनके सुधर जाए और सभी के सभी ठीक हो जाए, इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। आपकी जो जजमेंट है इस महीने बहुत नेक्स्ट लेवल की होने वाली है। नेक्स्ट लेवल का मतलब है बहुत अच्छी जजमेंट इस समय आप करेंगे, बहुत ही अच्छी डिसीजन मेकिंग इस महीने आपकी हो सकती है, क्योंकि इसमें आपको भाग्येश का साथ मिल रहा है। ऐसी डिसीजन, ऐसे निर्णय लेने की क्षमता इस महीने होने वाली है, या कुछ ऐसा आप सोचेंगे जिसकी वजह से आपका भाग्य चमक जाए, धन का आगमन हो जाए, नौकरी रोजगार प्रोफेशन के लिए बहुत अच्छा हो जाए, ऐसा इन दो ग्रहों का प्रभाव यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके अलावा जैसे मैंने आपको कहा शुक्र की परिस्थिति की मैंने बात की, शुक्र उदय हो जाएंगे, पंचम भाव में इनका गोचर होना है, कर्क राशि में जल तत्व की राशि, शुक्र भी जल तत्व के निर्धारण करते हैं। तो ये आपके लिए भी यात्राओं का समय हो सकता है। घर में संतान उत्पत्ति मतलब कोई पॉजिटिव न्यूज़, क्योंकि सृजन होता है, जल तत्व जो निहित राशियाँ होती हैं या जल तत्व से निर्धारित जो प्लैनेट्स होते हैं उसमें कंस्ट्रक्शन होती है, सृजन होता है, कुछ नई चीज़ बनती है, तो संतान प्राप्ति का समय हो सकता है। क्रिएटिविटी में सक्सेस प्राप्त करना उसके लिए समय हो सकता है। मंत्र शक्ति, मंत्र आराधना में आगे बढ़ना है वो समय हो सकता है। तो स्टूडेंट्स के लिए पढ़ाई में फोकस बढ़ जाए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सफलताएं प्राप्त कर ले, शुक्र यहाँ पर ये सभी कुछ दिखला रहा है। शुक्र की जो परिस्थिति आपकी जन्म कुंडली में विशेष तौर पर जो लाभ की परिस्थितियाँ बनाती है वो बनाती है प्रेम प्यार रोमांच से संबंधित। तीसरे भाव का स्वामी शुक्र महाराज जब पंचम भाव में जाएगा तो प्रेम जो पड़ोस में हो गया या कोई निकटस्थ संबंधी या आसपास कहीं से कोई जान पहचान है, उन लोगों की मदद से जो है वो आपके रिलेशनशिप बनने शुरू हो जाए। पैसों के लिए कोई परेशानी चल रही है तो उनकी मदद से पैसों की समस्याएँ दूर हो सकती हैं। संबंध बन सकते हैं जिनका विवाह नहीं हो रहा है तो उन लोगों की मदद से, कोई खास आपके नज़दीकी लोगों की मदद से इस महीने आपको कोई पार्टनर मिलने वाला है। और साथ ही साथ जैसे मैंने कहा संतान प्राप्ति का ये समय हो सकता है। क्रिएटिविटी के फील्ड से जो लोग जुड़े होते हैं, बाहुबल स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो लोग जुड़े होते हैं, अष्टम भाव लॉटरी से, उसके अलावा जो इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़े हैं, जो अचानक धन लाभ प्राप्ति के अवसर होते हैं, इन सभी कार्यों को मॉडलिंग के क्षेत्र से, टीवी एंकर्स हैं, ब्लॉगर्स हैं, ओरेटरी स्किल्स हैं, कम्युनिकेशन IT field से जुड़े हुए लोगों को शुक्र वर्तमान में बहुत बड़ी खुशियाँ दे करके जाएगा। ये बड़ा मान सम्मान व्यक्ति को प्रदान करता है। पंचम भाव में गया हुआ शुक्र जो होता है व्यक्ति को कहते हैं एक तो कवि बनाता है, दूसरा उसको सचिव बनाता है। कवि का मतलब होता है क्रिएटिविटी से जुड़े हुए जो लोग होंगे, सिंगिंग से, उसके अलावा जो आप कुछ रचना करते हैं, कुछ कविताएँ लिखते हैं, पुस्तकें लिखते हैं, काव्य की रचना करते हैं, तो इस प्रकार के लोगों को शुक्र यहाँ पर प्रभाव देता है। और सचिव होने का मतलब होता है कोई एडवाइजरी कैपेसिटी, किसी को सलाह देने वाली जो जो पोस्टेज होती हैं वहाँ पे व्यक्ति पहुँच जाता है। तो आज के समय में राजनीतिक क्षेत्र में सलाहकार की कोई भूमिका आपकी है वो बनती हुई नजर आएगी। गृहिणियों की बात करूँ, आम जनमानस की बात करूँ, तो ये शुक्र का समय ऐसा हो सकता है कि लोग आपकी सलाह लेने के लिए आए, समाज में आपका रुतबा बढ़े, मान सम्मान बढ़े और लॉटरी से, शेयर मार्केट से, स्पेकुलेशन से इस समय आपको पैसा आ जाए। संबंधों में जो कटुता चल रही है, संबंधों में जो आपकी परेशानी, टेंशन, स्ट्रेस का जो एक माहौल बना हुआ था, शुक्र यहाँ सभी को रिलीज कर देंगे। बुध के साथ इनका मिलन होना है। बुध आपके सप्तम स्थान के स्वामी होते हैं और चतुर्थ स्थान के स्वामी बनते हैं, तो जैसे जमीन मकान सुखों की वृद्धि हो जाए, घर में जो गृहिणियों में एक स्ट्रेस चला हुआ है, मेंटल पीस यहाँ पर आपको प्राप्त होती हुई नजर आएगी। तो ये अच्छा कॉम्बिनेशन है बुध और शुक्र का। सप्तम भाव का स्वामी भी जब पंचम भाव में जाता है तो प्रेम, प्यार, रोमांस और प्रेम लव मैरिज के योग बनाता है। तो नवंबर दिसंबर के आसपास फिर लव मैरिज हो जाए, इस प्रकार की प्रवृत्ति बन रही है। सूर्य ग्रह की बात करूँ तो सूर्य की जो परिस्थिति है वो 20 जून से जो है वो सबसे पहले तो सूर्य महाराज जो है वो दक्षिणायन हो गए हैं। दक्षिण की ओर इन्होंने यात्रा आरंभ कर दी है। जैसे ही सूर्य मिथुन राशि में जाते हैं, दक्षिण की ओर दक्षिणायन हो जाते हैं इसकी परिस्थिति। और जुलाई के महीने में जो 16 जुलाई को ये कर्क राशि में आ जाएंगे, तो ये दक्षिण दिशा की मूवमेंट्स के साथ साथ जो राजा बलि है उससे मिलने जा रहे हैं। इस प्रकार की ग्रंथों में इसकी रचना है। और पंचम भाव जो सूर्य का होता है, कालपुरुष कुंडली में सूर्य का स्थान होता है। तो इसीलिए मैंने आपको शुरू में कहा था कोई नया स्किल आप इस समय गेन करने वाले हैं, कुछ नई नॉलेज, कुछ नई पढ़ाई इस समय आप सीखने वाले हैं। आपका रुतबा 100% बनने वाला है। मान सम्मान, नेम एंड फेम आपका इस महीने बढ़ेगा। थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास आ सकती है, जिम्मेदारी यहाँ पर आ सकती है। संतान के लिए थोड़ा सा आपको जो ज़्यादा खपना पड़ेगा, उनकी चिंताएं बनी रहेंगी, परंतु ये आपको बहुत बड़ा मान सम्मान देके चला जाए। सूर्य की परिस्थिति यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। शनि की परिस्थिति की मैं बात करूं, शनि जो आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से हम देखें तो 12वें भाव में है, तो विदेशों से व्यक्ति को लाभ कमाता है। और साथ ही साथ शनि की परिस्थिति कई बार खर्चे भी कराती है। किसी निकटस्थ संबंधी की दुखद समाचार सुनने को मिल जाए, व्यर्थ के खर्चे हो जाए, व्यर्थ की यात्राएं शनि की परिस्थिति की वजह से बनी हुई है। परंतु मंगल और गुरु का जो कॉम्बिनेशन इन सभी में दूर करेगा आपको और अच्छे तरीके से रिजल्ट्स मिले, ऐसा यहाँ दिखाई दे रहा है। राहु की स्थिति जो यथावत बनी हुई है, या वो राहु आपके लगन में है, तो कोई भी निर्णय, कोई भी गलती इस समय आपके साथ हो सकती है, तो डिसीजन मेकिंग में बहुत सावधानी पूर्वक आगे बढ़े। केतु सप्तम स्थान में दाम्पत्य सुख में थोड़ी बहुत परेशानी करता है, स्ट्रेस देता है, डिमांड हो, डिमांडिंग हो जाता है हमारा स्पाउस और पार्टनर। तो धैर्य के साथ इस समय को आप निकाल दीजिए तो बाकी सभी ग्रहों का गोचर बहुत उत्तम बना है। तो मीन राशि वालों के लिए जुलाई का महीना वो साल का वो समय है, वो मुहूर्त है जब आपका राजयोग प्रबल रूप से चमकने वाला है। फॉर्चून और भाग्य समय आपका जुलाई के महीने में अवश्य चमकेगा। तो ये था मीन राशि वालों के लिए जुलाई के महीने का राशिफल।
घर में नहीं टिकती खुशियाँ, जॉब में नहीं मिल रही कोई ग्रोथ, तुम्हें दिए गए नंबर और ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करने की ज़रूरत है, जिससे तुम्हें सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल सके, क्योंकि तुम्हारे घर, फैक्ट्री में दिक्कत है वास्तु की। तुम्हें एस्ट्रोलॉजी सीखने में इंटरेस्ट, तो जल्दी से आ जाओ बेसिक से एडवांस तक की एस्ट्रोलॉजी सीखने के लिए।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.